नमस्कार, welcome you all once again. आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। जैसा कि आप सभी को पता है, हमारा यूनिट सेकंड में फिनॉल चल रहा है, जिसमें हम उसकी रिएक्शंस को देख रहे थे। ठीक है, उसकी हम रिएक्शंस को देख रहे थे तो क्या होता है कि हमने क्या पढ़ लिया था, हमने Phenols की प्रिपरेशन पढ़ ली, हमने फिनॉल की वो रिएक्शन पढ़ ली जो ओ एच ग्रुप की वजह से होती है, यानी उसमें हाइड्रोक्सिल समूह जो जुड़ा होता है उसकी वजह से कौन कौन सी रिएक्शंस देता है। और हमने क्या शुरू की थी, हमने बेंजीन वलय की वजह से कौन कौन सी रिएक्शंस फिनॉल के अंदर होती हैं उनके बारे में पढ़ रहे थे। तो हमने देखा था कि जो बेंजीन वलय है वो क्या कर देती है, इलेक्ट्रोफिलिक प्रतिस्थापन अभिक्रियाएँ देती है। हम फर्स्ट ईयर में पढ़ के आ चुके हैं एरोमेटिक चैप्टर, एरोमेटिसिटी वाले चैप्टर में, है ना। तो इलेक्ट्रोफिलिक प्रतिस्थापन अभिक्रियाएं देती है बेंजीन वलय। तो यहाँ भी तो बेंजीन वलय उपस्थित है, तो यहाँ पर भी क्या होती हैं, इलेक्ट्रोफिलिक प्रतिस्थापन अभिक्रियाएं, जिसमें हमने दो देख भी ली, दो तीन देख भी ली थी, सल्फोनीकरण, नाइट्रीकरण और हेलोजनीकरण देख चुके हैं। ठीक है, क्या चल रही थी, तो हमारा टॉपिक चल रहा था इलेक्ट्रोफिलिक प्रतिस्थापन अभिक्रियाएं चल रही थी। ठीक है, तो इसमें हम जो आज नेक्स्ट पढ़ने वाले हैं वो है फ्रीडल क्राफ्ट। नाम सुना होगा ना फर्स्ट ईयर में, फ्रीडल क्राफ्ट, फ्रीडल क्राफ्ट अभिक्रिया। ठीक है, फ्रीडल क्राफ्ट अभिक्रिया को देखेंगे। हम जानते हैं फ्रीडल क्राफ्ट अभिक्रिया दो तरह की होती है, एक होती है एल्कलीकरण और एक होती है एसिलीकरण। ठीक है, तो सबसे पहले हम देखेंगे एल्कलीकरण, फिर उसके बाद देखेंगे एसिलीकरण। ठीक है, अब आप कहोगे कि ये रिएक्शंस तो हम पहले भी देख चुके हैं, कहाँ देख चुके हैं वो मैं बाद में बताऊंगी। ठीक है, पहले हम देखते हैं एल्कलीकरण और एसिलीकरण। अगर आपको याद हो, हमने ईथरीकरण और एस्टरीकरण कराया था ओ एच ग्रुप की वजह से, है ना। जहाँ पर हमने फिनॉल की ओ एच ग्रुप की वजह से रिएक्शंस देखी थी, वहाँ पर भी हमने कराया था ना ईथरीकरण और क्या कराया था, एसिलीकरण। एसिलीकरण में कौन जुड़ा था, एसाइल समूह जुड़ा था। यहाँ पर भी एसिलीकरण में कौन जुड़ेगा, एसाइल समूह जुड़ेगा, है ना। ईथरीकरण में कौन जुड़ा था, एल्काइल समूह जुड़ा था, आर ग्रुप जुड़ा था। और यहाँ पर भी एल्कलीकरण में कौन जुड़ेगा, आर ग्रुप जुड़ेगा। तो वहां पर भी हो रहा था, फिर हम दोबारा क्यों पढ़ रहे हैं, है ना। सवाल उठता है कि हम वहां पर भी पढ़ चुके हैं तो फिर इसको दोबारा क्यों पढ़ना है। वो जो एल्कलीकरण और एसिलीकरण हुआ था वो ऑक्सीजन पर हुआ था, याद हो तो मैंने लिखाया भी था, ओ एसिलीकरण कहते हैं उसे और ओ एल्कलीकरण कहते हैं, है ना। अब अब जो होने वाला है वो बेंजीन वलय पर होने वाला है। अब हम किसकी बात कर रहे हैं, बेंजीन वलय की रिएक्शंस की बात कर रहे हैं। तो अब जो भी एल्कलीकरण और एसिलीकरण होगा वो कहाँ होगा, बेंजीन की वलय पर होगा। और बेंजीन की वलय पर होगा तो बेंजीन में कौन होते हैं, कार्बन। तो ये जो एल्काइलेशन होगा इसको हम सी एल्कलीकरण या सी एसिलीकरण भी कहते हैं। तो हम इसको सबसे पहले पढ़ेंगे, क्या पढ़ेंगे हम, एल्कलीकरण, या इसको क्या बोलते हैं, सी एल्किलीकरण। सी एल्किलीकरण क्यों लिख रही हूँ? क्योंकि हमने पहले पढ़ चुके हैं ओ एल्किलीकरण, जब एल्काइल समूह कहाँ जुड़ रहा था? ऑक्सीजन पर, जिसको हमने कहा था ईथरीकरण अभिक्रिया, है ना, जहाँ ईथर का निर्माण हो रहा था। ठीक है, हम सभी जानते हैं फ्रीडल क्राफ्ट, हम सब पढ़ चुके हैं। फ्रीडल क्राफ्ट अभिक्रिया किसकी प्रेजेंस में होती है? किसकी प्रेजेंस में होती है? लुईस अम्लों की प्रेजेंस में होती है। याद है ना, फर्स्ट ईयर में पढ़ा है ना। क्या जरूरत होता है यहाँ पर? लुईस अम्ल होना चाहिए। लुईस अम्ल की उपस्थिति में ये क्रियाएं संपन्न होती हैं। और कौन सा लुईस अम्ल होता है यहाँ पर? A L C L three, वो भी कैसा है? निर्जल। तो हम यहाँ लिखेंगे कि किसकी उपस्थिति में? निर्जल A L C L three की उपस्थिति में फिनॉल की, ठीक है, निर्जल A L C L three की उपस्थिति में फिनॉल की किसके साथ रिएक्शन कराएंगे हम? फिनॉल की एल्काइल हैलाइड लेंगे। यहाँ पर क्या लेंगे? एल्काइल हैलाइड के साथ, एल्किल हैलाइड के साथ अभिक्रिया द्वारा किसका निर्माण होगा? ऑर्थो तथा पैरा व्युत्पन्नों का, ऑर्थो तथा पैरा व्युत्पन्नों का क्या होता है? निर्माण होता है। किसका निर्माण होता है? ऑर्थो और पैरा व्युत्पन्नों का निर्माण होता है। ठीक है, यानी कि ये रिएक्शन क्या होगी? ऐसे होगी। फिनॉल रहेगा, फिनॉल है और हमने क्या लिया है? आर एक्स लेंगे कोई, क्या लेंगे हम? आर एक्स. आर एक्स क्या है? कोई एल्काइल हैलाइड। किसकी उपस्थिति में होगी? A L C L three. कैसा? एनहाइड्रस, निर्जल A L C L three की उपस्थिति में। तो यहाँ पर हमको क्या प्राप्त होंगे? दो प्रोडक्ट प्राप्त होंगे। एक तो होगा ऑर्थो सब्सटीट्यूटेड और एक होगा, एक होगा हमारा पैरा सब्सटीट्यूटेड। एक तो ऑर्थो व्युत्पन्न होगा और एक क्या होगा हमारे पास? पैरा व्युत्पन्न होगा। ठीक है, अब ये रिएक्शन होती कैसे है वो देखते हैं हम। रिएक्शन होती कैसे है नोट कीजिए आप। तो देख लेते हैं मैकेनिज्म। हम जानते हैं मैकेनिज्म में सबसे पहले क्या बनना है? इलेक्ट्रोफाइल का निर्माण होना है, इलेक्ट्रॉन स्नेही का निर्माण होना है। तो हमारे पास क्या था? आर एक्स है, है ना। एक्स क्या है? हेलोजन है। हेलोजन के पास क्या होता है? कोई सा भी हो सकता है, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, कोई सा भी हेलोजन हो सकता है ना। इसके पास क्या होते हैं? लोन पेयर। और हमारे पास क्या है? A L C L three. ये क्या है? लुईस अम्ल है, लुईस एसिड है। यहाँ पर एल्यूमिनियम कौन सी अवस्था में? प्लस थ्री। इसके पास इलेक्ट्रॉनों की कमी है, इसको क्या चाहिए? इलेक्ट्रॉन। इसके पास क्या है? इलेक्ट्रॉनों का भंडार। तो ये जाएगा और इससे जाकर जुड़ जाएगा। ठीक है, तो क्या होगा यहाँ पर? ये बन जाएगा आर एक्स और यहाँ पर A L C L three. जैसे ही इससे जुड़ेगा इस पर कैसा चार्ज आ जाएगा? नेगेटिव। इस पर कैसा चार्ज आ जाएगा? पॉजिटिव। तो ये क्या करेगा? यहाँ से अपने इलेक्ट्रॉनों को लेकर बाहर निकल जाएगा।
जैसे ही अपने इलेक्ट्रॉनों को लेकर क्या करेगा, अपने इलेक्ट्रॉनों को वापस लेकर बाहर निकल जाएगा। तो जैसे अपने इलेक्ट्रॉनों को वापस लेकर जाएगा तो आर पर कैसा चार्ज आ जाएगा, पॉजिटिव, और ये क्या बन जाएगा, A L C L four क्या बन जाएगा, नेगेटिव बन जाएगा। ठीक है, अब ये क्या है हमारा इलेक्ट्रोफाइल है, इलेक्ट्रोफाइल जनरेट हो गया है। अब किससे रिएक्शन होगी, नॉर्मल। अब क्या है हमारे पास, फिनॉल है, ठीक है, फिनॉल है ओ एच, ठीक है, फिनॉल है। यहाँ पर हमारे पास इलेक्ट्रोफाइल है, कौन है, आर प्लस है, कोई भी अल्काइल हैलाइड हो सकता है, C H three C L, C two H five C L, C two H five B R, कुछ भी हो सकता है, आर ग्रुप कुछ भी हो सकता है, है ना। तो यहाँ पर क्या होता है, या तो आप यहाँ से H plus निकाल लो और इसको किस में चेंज कर दो, नेगेटिव में, और अगर ऐसा नहीं करना चाहते हो तो आप यहाँ पर जानते ही हो हमने इसके क्या बनाए थे, हमने इसके अनुनादी संरचनाएं बनाई थी। कैसे बनाई थी, ये बॉन्ड यहाँ जाएगा और ये बॉन्ड यहाँ शिफ्ट हो जाएगा, है ना। तो क्या बनेगा, पहले हम इसको लिख लेते हैं, अनुनादी संरचना बनेगी, कैसी बनेगी, कुछ ऐसी बनेगी। चाहे तो आप यहाँ से, बहुत से लोग इस यहाँ से H plus निकाल लेते हैं और यहाँ पर O minus बनाते हैं और उसका बनाते हैं, चाहे आप ऐसे बना लीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, double bond O H plus, और यहाँ पर सॉरी यहाँ पर तो आ जाएगा नेगेटिव चार्ज और ये बॉन्ड ऐसे ही रहेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है हमारे पास, आर प्लस, ये नेगेटिव चार्ज कहाँ अटैक करेगा, आर प्लस पर अटैक करेगा। तो क्या बनेगा हमारे पास, कुछ ऐसा बनेगा, ये बॉन्ड यहाँ है, ये बॉन्ड यहाँ है, यहाँ पर है डबल बॉन्ड ओ एच और यहाँ पर कैसा चार्ज है, पॉजिटिव, और यहाँ पर क्या आ गया, आर ग्रुप। अब ये जो रिंग थी पहले तो एरोमेटिक थी, अभी तक तो एरोमेटिक थी, लेकिन अब एरोमेटिक नहीं रही, और एरोमेटिक नहीं रही तो ये क्या चाहेगी कि मैं वापस से एरोमेटिक हो जाऊं, मेरा तो नुकसान हो गया ना भाई, ये ऐसा हो गई तो इसका तो नुकसान हो गया, अब ये वापस अपना नुकसान को कवर करना चाहेगा ना, तो क्या होगा, यहाँ से एच प्लस बाहर निकल जाएगा। कौन निकल जाएगा, H plus यहाँ से बाहर निकल जाएगा, माइनस हो जाएगा। H plus क्या करेगा, हाइड्रोजन अपनी कुर्बानी दे देगा और अपने इलेक्ट्रॉनों को यहाँ पर शिफ्ट कर देगा, कह देगा कि ले भाई तू एरोमेटिक हो जा। और जैसे ही शिफ्ट होगा ये बॉन्ड कहाँ चला जाएगा, ऑक्सीजन पर, और जैसे ही ये बॉन्ड ऑक्सीजन पर जाएगा यहाँ पर वापस से क्या जनरेट हो जाएगा, फिनॉल, और यहाँ पर आ जाएगा आर ग्रुप, ठीक है। यहाँ से H plus निकला है और यहाँ से क्या निकलेगा, Cl minus, तो साथ में यहाँ से क्या बाहर निकलता है, HCl। तो ये H plus और Cl minus क्या कर लेते हैं, अभिक्रिया कर लेते हैं, H plus और Cl minus अभिक्रिया कर लेते हैं। तो यहाँ से भी क्या निकलेगा, यहाँ मैं ऐसे लिख दूँ, यहाँ से जो H plus निकला और यहाँ से जो Cl minus निकला वो क्या बना लेगा, HCl बना लेगा, और ये बाहर निकल जाएगा। तो इस तरह से ये रिएक्शन होती है एल्कलीकरण की। नोट कीजिए जल्दी से, क्योंकि यहाँ पर एल्काइल ग्रुप कहाँ जुड़ा है, कार्बन पर जुड़ा है, इसलिए इसको बोलते हैं सी एल्कलीकरण। अगर ऑक्सीजन पर जुड़ा होता तो ये क्या होता, ओ एल्कलीकरण। और एक और खास डिफरेंस है यहाँ पर, ये किसकी उपस्थिति में हो रही है? A L C L three, वो कि क्या होता है? लुईस अम्ल। ये जो रिएक्शन होती है फ्रीडल क्राफ्ट, इनके लिए लुईस अम्ल की जरूरत पड़ती है। जबकि जब हमने ओ पर ऑक्सी आर ग्रुप जोड़ा था, वहां पर आपको याद हो तो पीठ पलट कर देखना, वहां पर हमने क्या यूज़ किया था? वहां पर हमने क्षार यूज़ किया था। यानी कि जो ओ एल्कलीकरण की अभिक्रिया हो रही थी वो क्षार की उपस्थिति में हो रही थी, और जो फ्रीडल क्राफ्ट होती हैं वो अम्ल की उपस्थिति में, वो भी कौन सा? लुईस अम्ल। ठीक है, नोट कीजिए जल्दी से, फिर आगे देखते हैं एसिलीकरण देखते हैं। नोट किया, अब देखते हैं एसिलीकरण। जिस तरह से ऑर्थो बना उसी तरह से हम पैरा बना सकते हैं ना। आगे क्या कर देगा, ऑर्थो की जगह चार्ज कहाँ चला जाएगा? पैरा पर चला जाएगा। जैसे ऑर्थो बनेगा उसी तरह से पैरा बनेगा। मैकेनिज्म दोनों का सेम रहेगा, इसलिए मैंने केवल एक ही दिखाया, आप दोनों बना सकते हैं। ठीक है, आपके पास जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतनी ही ज़्यादा आपकी मैकेनिज्म को करने की पावर बढ़ेगी। ठीक है, तो आप ऑर्थो और पैरा दोनों बनाइएगा। मैंने ऑर्थो बनाया, बिल्कुल उसी तरह से पैरा बनेगा, बस वो चार्ज घूमकर कहाँ जाएगा? पैरा पर जाएगा। तो अगला है एसिलीकरण, या इसको क्या बोलेंगे? सी एसिलीकरण। ठीक है, C acylation, acylation, C acylation. यहाँ पर क्या होगी? यहाँ पर हम रिएक्शन कराएंगे, वहां पर तो हमने एल्काइल हैलाइड लिए थे, और यहाँ पर कौन लेंगे हम? यहाँ पर हम लेते हैं या तो एसिटिक एनहाइड्राइड या तो फिर एसिल क्लोराइड लेते हैं। तो यहाँ हम लिख सकते हैं कि A L C L three की उपस्थिति में फिनॉल की किसके साथ? एसिल क्लोराइड या एसिटिक एनहाइड्राइड के साथ अभिक्रिया द्वारा ऑर्थो व पैरा व्युत्पन्नों का निर्माण होता है, है ना। यानी कि ये लेंगे हम, रिएक्शन क्या होगी? ये होगी हमारे पास, ये क्या है? फिनॉल है। इसकी रिएक्शन हम किसके साथ कराएंगे? एसाइल क्लोराइड, यानी कि ये ले सकते हैं हम C S three C O C L. ठीक है, ये वाला जो ग्रुप होता है ए सी कहलाता है, ए सी बोलते हैं, C S three C O C L. या फिर हम ये भी ले सकते हैं एसिटिक एनहाइड्राइड। क्या होता है? ये होता है एसिटिक एनहाइड्राइड, हम कई बार देख चुके हैं रिएक्शंस में एसिटिक एनहाइड्राइड। इन दोनों को ले सकते हैं, किसकी उपस्थिति में होगी ये reaction? A L C L three की उपस्थिति में। जब हीट करेंगे तो हमको क्या प्राप्त होगा? हमको प्राप्त होगा कि यहाँ पर ओ एच रहेगा, ठीक है, या तो ऑर्थो पोजीशन पर C double bond O C S three group आ जाएगा, या तो फिर कहाँ आ जाएगा? पैरा पोजीशन पर C double bond O C H three group आ जाएगा। या तो ऑर्थो व्युत्पन्न प्राप्त होगा या तो फिर हमको पैरा व्युत्पन्न प्राप्त होगा। ठीक है, नोट कीजिए। फिर मैकेनिज्म देखते हैं। मैकेनिज्म बिल्कुल वैसे ही होगा जैसे एल्कलीकरण में हुआ है, सेम ही है मैकेनिज्म। देखते हैं भाई, ठीक है। मैकेनिज्म की बात करें, ये लिया हमने, क्या लिया है? C S three C double bond O C L, ठीक है। अब होगा क्या, यहाँ पर ये जो कार्बोनिल ग्रुप है इससे क्या जुड़ा हुआ है, एक तरफ तो क्लोरीन जुड़ा हुआ है, एक तरफ डबल बॉन्ड से ओ जुड़ा हुआ है। ये डेल्टा नेगेटिव होता है, ये डेल्टा पॉजिटिव। क्लोरीन भी क्या है, माइनस इलेक्ट्रोनेगेटिव है, विद्युत ऋणात्मक ज़्यादा है, कार्बन से तो ज़्यादा ही है। तो ये भी क्या करेगा, इलेक्ट्रॉनों को अपनी तरफ खींचेगा, जिसकी वजह से ये जो कार्बन है ये बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रोफिलिक हो जाता है। क्या हो जाता है, बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रोफिलिक हो जाता है, है ना। तो हम कह सकते हैं पहले ये क्या करेगा, हमारे पास क्या है, A L C L three है, लुईस अम्ल है, ठीक है। यहाँ पर क्या होते हैं, लोन पेयर होते हैं, तो ये अटैक करेगा इस पर, यहाँ पर क्या होता है, थ्री प्लस होता है, तो पहले ये जुड़ेगा इसके साथ, तो यहाँ बनेगा C S three C double bond O C L और यहाँ पर A L C L three. जैसे ये जुड़ेगा यहाँ पर क्या आ जाएगा, नेगेटिव चार्ज, यहाँ पर क्या आ जाएगा, पॉजिटिव चार्ज। अब ये क्या करेगा, अपने इलेक्ट्रॉनों को लेकर बाहर निकल जाएगा। जैसे ही अपने इलेक्ट्रॉनों को लेकर बाहर निकला तो यहाँ से बना C S three C double bond O और यहाँ पर क्या आ गया, पॉजिटिव चार्ज, प्लस बाहर क्या निकला, A L C L four minus. अब ये किसका कार्य करेगा, हमारे इलेक्ट्रोफाइल का कार्य करेगा। अगर इसकी जगह हम एसिटिक एनहाइड्राइड भी ले लें, अगर ये ले लें तो ये भी क्या टूटेगा, ये ऑक्सीजन अपने इलेक्ट्रॉन लेकर बाहर निकलेगा। जैसे ही अपने इलेक्ट्रॉन लेकर बाहर निकलेगा तो यहाँ से भी क्या बनेगा, C S three C O plus, यानी कि वही बनेगा C S three C O plus, और एक क्या बनेगा, सी एस थ्री, वहाँ पर A L C L four minus बना था, यहाँ पर क्या बनेगा, C S three C O O minus बनेगा। कौन बनेगा, C S three C O O minus बनेगा। लेकिन इलेक्ट्रोफाइल दोनों में ही क्या रहेगा, सेम रहेगा, तो दोनों का मैकेनिज्म सेम ही है, ठीक है। फिर क्या होगा, हमारे पास कौन है, फिनॉल है, ओ एच है, यहाँ पर क्या होंगे, लोन पेयर होंगे, ये यहाँ जाएगा, ये बॉन्ड यहाँ शिफ्ट होगा, पैरा बनाना है तो ये बॉन्ड क्या होगा, यहाँ जाएगा, और ये वाला बॉन्ड क्या होगा, अगर पैरा वाला व्युत्पन्न बनाना है तो ये बॉन्ड यहाँ जाएगा और ये बॉन्ड यहाँ शिफ्ट होगा, तो ऐसे पैरा बन जाता है, ठीक है। तो ऑर्थो, मैं ऑर्थो बना रही हूँ, पैरा आप बना लीजिएगा। तो ये वाला बॉन्ड यहाँ शिफ्ट होगा तो क्या बनेगा, ये ये बनेगा इस तरीके से, यहाँ पर बन जाएगा double bond O H positive, ये ऐसी अपनी जगह पर है, यहाँ पर क्या आया, नेगेटिव चार्ज, प्लस हमारे पास क्या बना है, C double bond O C H three. इस कार्बन पर कैसा चार्ज है, पॉजिटिव चार्ज है, ये नेगेटिव चार्ज अटैक कर देगा इस कार्बन पर, और क्या बनेगा, कुछ इस तरीके से बनेगा यहाँ पर, ओ एच यहाँ पर पॉजिटिव है, यहाँ पर आ गया सी डबल बॉन्ड ओ और यहाँ आ गया सी एस थ्री, बाकी के बॉन्ड एज it is है। अब ये एरोमेटिक तो नहीं रही, तो ये क्या चाहेगा, वापस से एरोमेटिक, और एरोमेटिक होने के लिए यहाँ से क्या देगा, एच प्लस त्यागेगा, एच प्लस त्यागेगा, अपने इलेक्ट्रॉनों को यहाँ शिफ्ट करेगा, तो ये बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन कहाँ जाएंगे, ऊपर जाएंगे। ठीक है, क्या प्राप्त होगा हमको, हमको कुछ इस तरह से प्राप्त होगा, यहाँ पर हो जाएगा ओ एच और रिंग वापस से क्या हो गई, एरोमेटिक, यहाँ पर लगेगा सी ओ सी एस थ्री, यहाँ से एच प्लस और यहाँ से सी एल माइनस निकल के क्या बना लेंगे, यहाँ से क्या बना लेंगे, एच सी एल, साथ में क्या निकल जाता है यहाँ पर, एच सी एल निकल जाता है। ये एच प्लस और ये सी एल माइनस क्या बना लेते हैं, एच सी एल बाहर निकल जाते हैं। जैसे यहाँ से सी एल माइनस बाहर निकल जाएगा तो A L C L three जो है वो हमको वापस मिल जाएगा, है ना। तो A L C L three का काम क्या है, उत्प्रेरक। उत्प्रेरक कौन होते हैं, जो रिएक्शन में पहले तो यूज होते हैं और बाद में हमें एज it is प्राप्त हो जाते हैं। तो यहाँ पर भी प्राप्त हो जाएगा ना, यहाँ से कौन निकला, एच प्लस, यहाँ से कौन निकलेगा, सी एल माइनस, क्या बाहर निकल जाएगा, एच सी एल, और साथ में हमको क्या मिलेगा, A L C L three. ऐसे वहाँ पर उस रिएक्शन में भी आप लिख सकते थे H C L, H C L के साथ में हमको क्या प्राप्त होता है, A L C L three प्राप्त होता है। कौन प्राप्त होता है, A L C L three, यानी कि A L C L three क्या है हमारा, यहाँ से प्रदर्शित होता है कि ये दोनों ही, चाहे एल्किलीकरण हो चाहे एसिलीकरण, वहाँ पर A L C L three उत्प्रेरक का कार्य कर रहा है, बाद में हमको प्राप्त हो जाता है। तो इस तरह से ये रिएक्शन होगी। इसी तरह से एल्किलीकरण में एच सी एल के साथ आप A L C L three लिख सकते हैं। हालांकि ये अंडरस्टूड है, फर्स्ट ईयर में आपने देखा होगा, ऑलरेडी अंडरस्टूड है, हर बार नहीं लिखा जाता, हम तो प्रोडक्ट लिखते हैं। जितनी हायर क्लासेस में जाओगे आप हर बार साइड प्रोडक्ट नहीं लिखते हैं। नोट कीजिए, फिर आगे चलते हैं जल्दी से, आगे चलते हैं। ठीक है, नेक्स्ट जो रिएक्शन है वो हमारा है गाटरमन, Gattermann कोच अभिक्रिया। जो अगली अभिक्रिया है हमारी वो है Gattermann कोच संश्लेषण। इंपॉर्टेंट है, यहाँ डाल लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है Gattermann कोच संश्लेषण, Gattermann kolbe synthesis. ठीक है, क्या होती है भाई ये Gattermann कोच रिएक्शन, देखते हैं क्या कराया जाता है। जब हम फिनॉल को एच सी एन, किसके साथ, H C N, H C N क्या होता है हमारा, हाइड्रोजन साइनाइड। तो क्या होता है कि जब फिनॉल को हाइड्रोजन साइनाइड और एच सी एल, यहाँ पर दो एसिड लेते हैं हम, एक तो लेते हैं हम H C N hydrogen cyanide और दूसरा क्या लेते हैं एच सी एल, इन दोनों का मिश्रण लिया जाता है। ठीक है, तो यहाँ हम लिख सकते हैं कि जब फिनॉल को एच सी एल व एच सी एन के मिश्रण, दिख तो रहा होगा ना, हाँ, एच सी एल व एच सी एन के मिश्रण के साथ, जब फिनॉल को एच सी एल व एच सी एन के मिश्रण के साथ निर्जल A L C L three की उपस्थिति में अभिकृत कराते हैं, अभिकृत कराते हैं तो निर्जल A L C L three की उपस्थिति में अभिकृत कराते हैं तो हमको क्या प्राप्त होता है, तो तो हमें यहाँ पर एल्डिहाइड प्राप्त होता है। क्या प्राप्त होता है? एल्डिहाइड, वो भी कैसा? एरोमेटिक एल्डिहाइड, यानी कि एरोमेटिक एल्डिहाइड प्राप्त होता है। एरोमेटिक एल्डिहाइड भी वो भी कैसे, ऑर्थो प्राप्त होगा या पैरा? तो यहाँ पर देखा गया है कि ये जो रिएक्शन होती है इसके अंदर जो पैरा हाइड्रोक्सी यानी कि पैरा प्रोडक्ट जो है वो मेजर प्रोडक्ट होता है और जो ऑर्थो प्रोडक्ट है वो भी प्राप्त होता है, लेकिन वो क्या होता है, माइनर प्रोडक्ट होता है। तो हम यहाँ लिख सकते हैं कि निर्जल A L C L three की उपस्थिति में अभिकृत कराते हैं तो हमें पैरा उत्पाद मुख्य रूप से प्राप्त होता है, प्राप्त होता है। यानी कि पैरा प्रोडक्ट जो होगा वो मेजर होगा और ऑर्थो प्रोडक्ट भी बनेगा, लेकिन वो क्या होगा, माइनर होगा। कैसा होगा, माइनर। यानी और इस रिएक्शन को हम, इसे हम, इसे हम Gatterman अभिक्रिया या फॉर्मुलीकरण, फॉर्माइलेशन रिएक्शन भी कहते हैं, या फॉर्मुलीकरण अभिक्रिया भी कहते हैं, फॉर्मुलीकरण अभिक्रिया भी कहते हैं। यानी क्या होगा यहाँ पर रिएक्शन कि फिनॉल है, फिनॉल को, ये जो हमारा फिनॉल है, जब हम इसे एच सी एल और एच सी एन के मिश्रण के साथ किसकी उपस्थिति में, A L C L three की उपस्थिति में ट्रीट करते हैं, तो यहाँ पर हमें जो प्रोडक्ट मिलता है वो मेजर प्रोडक्ट जो है वो होता है ओ एच, और यहाँ पर क्या आ जाता है, सी एच ओ ग्रुप, यानी कि पैरा प्रोडक्ट। ये क्या होता है, ये मेजर होता है, साथ में ये भी बनेगा लेकिन माइनर बनेगा, कम मात्रा में बनेगा, बनेगा तो ये भी, लेकिन कैसा बनेगा, कम मात्रा में। ये क्या है, ऑर्थो प्रोडक्ट है। तो ऑर्थो प्रोडक्ट ये वाला जो होता है ये मेजर होता है, मेजर ज़्यादा मात्रा में बनेगा, और ये क्या होता है, माइनर, ये बहुत कम मात्रा में बनेगा। तो ये जो रिएक्शन है इसमें बेसिकली क्या बनता है, ऑर्थो प्रोडक्ट बनता है, जो कि हमारा क्या है, मेजर प्रोडक्ट होता है, जो कि मेजर प्रोडक्ट होता है। तो हम इसको बोलते हैं बेंजल्डिहाइड। क्या बना है ये? बेंजल्डिहाइड। कैसा? पैरा हाइड्रोक्सी, इसका नाम दे सकते हैं हम पैरा हाइड्रोक्सी बेंजल्डिहाइड, ठीक है। ये बनता है पैरा हाइड्रोक्सी बेंजल्डिहाइड। और इसको तो नाम जानते ही होंगे, ये क्या है? सैलिसिल एल्डिहाइड। ये क्या है? सैलिसिल क्या बनेगा? माइनर प्रोडक्ट में कौन बनता है? सैलिसिलिल्डिहाइड। और मेजर प्रोडक्ट में कौन बनेगा? पैरा हाइड्रोक्सी बेंजल डिहाइड। ये मेजर होगा और ये माइनर होगा, ठीक है। आइए देखते हैं मैकेनिज्म कि ये कैसे होगा रिएक्शन, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे पास क्या है? एक एच सी एल है और एक हमारे पास क्या है? एच सी एन है। और हम जानते हैं, क्या जानते हैं भाई, मैकेनिज्म देखें तो एच सी एल क्या है? एसिड है। एच सी एल क्या है? एसिड है। किसमें टूटेगा? H plus plus C L minus में, ठीक है। और हमारे पास क्या है? हमारे पास है भाई एच सी एन। मैं ऐसे लिख सकती हूँ एच सी एन को, ठीक है। नाइट्रोजन के पास क्या होते हैं? लोन पेयर। यहाँ से क्या प्राप्त हुआ? एच प्लस। यहाँ पर है नाइट्रोजन के पास लोन पेयर, तो ये क्या करेगा? नाइट्रोजन एच प्लस पर अटैक करेगा। जैसे ही एच प्लस पर अटैक करेगा ये क्या बनाएगा? H C triple bond H C triple bond N H. अब नाइट्रोजन ने कितने बॉन्ड बना लिए? चार। जैसे ही नाइट्रोजन चार बॉन्ड बनाएगा इस पर कैसा चार्ज आएगा? पॉजिटिव चार्ज आएगा, क्योंकि चार बॉन्ड बनाता ही नहीं है। फिर क्या करेगा ये? अपने इलेक्ट्रॉनों को कार्बन से खींचेगा, पाई बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन खींचेगा। क्या बनाएगा ये? बनाएगा H C double bond N H. क्या बनाएगा? H C double bond N H. फिर आगे क्या होगा? ठीक है, आगे क्या होगा? यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज आएगा। यहाँ पर कैसा चार्ज आएगा? पॉजिटिव चार्ज, क्योंकि कार्बन से बॉन्ड टूटा है तो कार्बन पर कैसा चार्ज आना चाहिए? Positive charge. अब इस पॉजिटिव चार्ज पर यहाँ से हमारे पास क्या निकला है? एक तो सी एल माइनस भी तो निकला है, तो इस पॉजिटिव चार्ज पर कौन अटैक कर देगा? सी एल माइनस अटैक कर देगा। जैसे ही सी एल माइनस अटैक करेगा ये क्या बनाएगा? एच सी, यहाँ पर आ जाएगा सी एल और ये हो जाएगा डबल बॉन्ड एन एच, ठीक है। फिर ये क्या है? फिर काम आता है कौन? A L C L three. A L C L three क्या करेगा? इस सी एल को अपने साथ ले जाएगा। A L C L three क्या करेगा? ये इससे बॉन्ड बनाएगा, इंटरेक्शन करेगा, बॉन्ड बनाएगा। तो क्या बनेगा यहाँ पर? यहाँ पर बनेगा एच सी सी एल और यहाँ पर जुड़ा हुआ है A L C L three. ये डेल्टा माइनस, ये डेल्टा प्लस, ये डेल्टा माइनस, ये डेल्टा प्लस, अपने इलेक्ट्रॉन लेकर ये बाहर निकल जाएगा। जैसे ही अपने इलेक्ट्रॉन लेकर बाहर निकलेगा ये बनेगा एच सी, कार्बन पर फिर से क्या आ गया? पॉजिटिव चार्ज, और क्या बनेगा हमारे पास? A L C L four minus बनेगा, ठीक है। अब ये क्या है हमारा? ये है हमारा इलेक्ट्रोफाइल। क्या है? यही है हमारा इलेक्ट्रोफाइल। अब आगे रिएक्शन देखते हैं, पहले इतना उतारिए फिर आगे चलते हैं, ठीक है। उतारिए जल्दी से इतना, आगे चलते हैं फिर।
ये मिटा देती हूँ ऊपर, ये उतार लिया होगा। ये इंपॉर्टेंट रिएक्शन है भाई। इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि एक नेम रिएक्शन है। जितनी भी रिएक्शन जो होती हैं, जिनके नाम होते हैं, जो नेम रिएक्शन के नाम से होती हैं, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट होती हैं, ठीक है, अक्सर पूछी जाती हैं एग्जाम्स में। तो यहाँ पर क्या होगा, इलेक्ट्रोफाइल बन गया। हमारे पास क्या है, हमारे पास है ये क्या है भाई, हमारे पास फिनॉल है, ठीक है, फिनॉल है। यहाँ से क्या होगा, यहाँ से H plus निकलेगा, यहाँ से कौन निकलेगा, H plus निकलेगा, और H plus निकलेगा तो ये क्या बनाएगी, H plus निकलेगा तो ये बनाएगी, यहाँ से बनाएगा O minus, क्या बना लेगा, O minus बना लेगा। जैसे ये O minus बनाएगा तो क्या होगा, यहाँ पर ये नेगेटिव चार्ज आएगा इधर, ये बॉन्ड जाएगा इधर, और ये वाला बॉन्ड शिफ्ट हो जाएगा पैरा पोजीशन पर, ठीक है। ऑर्थो प्रोडक्ट भी बनता है लेकिन वो माइनर प्रोडक्ट बनता है, क्योंकि मेजर प्रोडक्ट क्या बनता है हमारा, पैरा प्रोडक्ट बनता है। ऑर्थो प्रोडक्ट तब बनेगा जब major product, ortho product major कब बनेगा, मेजर तब बनेगा जब पैरा पोजीशन पर पहले से कोई एक समूह उपस्थित हो। अगर कोई समूह उपस्थित नहीं है तो मेजर प्रोडक्ट हमेशा क्या बनेगा, पैरा ही बनेगा। तो ये पैरा पर आ गया, तो यहाँ से क्या बनेगा, यहाँ से ये बनाएगा, यहाँ पर चार्ज कैसा आएगा, नेगेटिव, यहाँ पर क्या है, डबल बॉन्ड ओ हो जाएगा, है ना, डबल बॉन्ड ओ। अब हमारे पास क्या है, यहाँ से हमारा इलेक्ट्रोफाइल बना था, क्या बना था, H bond C double bond N H. Carbon पर क्या था, पॉजिटिव चार्ज, यहाँ पर क्या है, नेगेटिव चार्ज, ये अटैक कर देगा कार्बोकैटायन पर, ठीक है। किसकी फॉर्मेशन होगी, ये बनेगा कुछ इस तरीके से, ठीक है, ये कुछ इस तरीके से बनेगा। अब आगे क्या होगा, अब आगे क्या होगा, यहाँ पर ये बन गया। अब इसका क्या होगा, जल अपघटन होगा। क्या होगा, जल अपघटन होगा। कैसे होगा देखते हैं, मैकेनिज्म इतना नोट कीजिए, ठीक है। पूरा डिटेल में आपको मैकेनिज्म दिखाऊंगी, जल अपघटन भी आपको डिटेल में बताऊंगी। ये दिख रहा है, अब दिख रहा होगा, ठीक है। तो अब क्या होगा, यहाँ पर अम्ल ले रखा है हमने, एसिडिक मीडियम ले रखा है, तो ये जो जल अपघटन होगा वो किसकी उपस्थिति में होगा, अम्ल की उपस्थिति में होगा, एसिड जल अपघटन। यहाँ पर H plus दे रखा है, यहाँ पर नाइट्रोजन है, नाइट्रोजन के पास क्या होते हैं, लोन पेयर, ये तुरंत क्या ले लेगा, H plus को एक्सेप्ट कर लेगा। तो मैं यहाँ बना दूँ, ये मिटा दूँ नीचे, ये तुरंत क्या कर लेगा, H plus को एक्सेप्ट कर लेगा और क्या बना लेगा, कुछ ऐसा बना लेगा, डबल बॉन्ड ओ, यहाँ पर C H double bond N H और एक और एच जुड़ गया। अब नाइट्रोजन ने कितने बॉन्ड बना लिए, एक दो तीन चार, तो इस पर फिर से कैसा चार्ज आ गया, पॉजिटिव चार्ज आ गया, है ना। पॉजिटिव चार्ज आएगा तो ये क्या करेगा, पॉजिटिव चार्ज आएगा तो ये क्या करेगा, नाइट्रोजन कार्बन से अपना इलेक्ट्रॉन खींचेगा ना, वापस इलेक्ट्रॉन खींचेगा कार्बन से। जैसे ही ये कार्बन से इलेक्ट्रॉन खींचेगा तो कार्बन पर कैसा चार्ज आएगा, पॉजिटिव, और यहाँ पर कौन अटैक कर देगा, एच टू ओ। तो ये बॉन्ड अच्छे से तभी खींच पाएगा नाइट्रोजन पर जब यहाँ पर एच टू ओ क्या कर देगा, अटैक। तो जैसे ही एच टू अटैक करेगा ये बॉन्ड तुरंत कहाँ शिफ्ट हो जाएगा, नाइट्रोजन पर। तो क्या प्राप्त होगा आपको, सॉरी डबल बॉन्ड ओ, यहाँ पर हमें प्राप्त हुआ सी एच, यहाँ पर क्या जुड़ गया, ओ एच और एच, इस पर कैसा चार्ज आ गया, पॉजिटिव, और ये किसमें चेंज हो गया, एन एच टू में। अब इस पर पॉजिटिव चार्ज आ गया ऑक्सीजन पर, अब ये अनस्टेबल हो गया। यहाँ पर नाइट्रोजन के पास क्या होते हैं, लोन पेयर, ये क्या करेगा, यहाँ से एच प्लस को ले लेगा और ये बॉन्ड यहाँ शिफ्ट हो जाएगा, ठीक है। तो क्या बनेगा, ये बनेगा कुछ ऐसे, यहाँ पर सी एच, यहाँ पर लगेगा ओ एच और यहाँ पर हो गया एन एच थ्री, क्या हो गया, एन एच थ्री। जैसे ही एन एच थ्री प्लस बना, यहाँ पर कैसा चार्ज आ गया, पॉजिटिव, फिर से चार बॉन्ड हो गए। तो होगा क्या, यहाँ से नाइट्रोजन ऑक्सीजन के लोन पेयर जाएंगे नीचे की तरफ और यहाँ से एन एच थ्री जो होगा बाहर निकल जाएगा, ठीक है, माइनस हो जाएगा यहाँ से एन एच थ्री। तो क्या बनेगा, ये बनेगा कुछ इस तरीके से, यहाँ पर हो जाएगा C H double bond O H positive. Oxygen पर कैसा चार्ज आया, पॉजिटिव चार्ज आया, पॉजिटिव चार्ज आएगा तो यहाँ से क्या होगा, माइनस एच प्लस होगा, माइनस एच प्लस होगा, ठीक है, क्योंकि ये अम्ल उत्प्रेरित जल अपघटन था, तो जल अपघटन में एच प्लस तो क्या होना चाहिए, वापस भी निकलना चाहिए। तो जैसे ही माइनस एच प्लस होगा ये क्या बना लेगा, ये कुछ ऐसा बना लेगा, C double bond O H. अब यहाँ पर क्या आ गया, पैरा पोजीशन पर फॉर्माइल ग्रुप आ गया है ना, लेकिन ये रिंग एरोमेटिक नहीं है, अब ये फिनॉल नहीं रहा, एरोमेटिक नहीं रहा, तो क्या होगा, यहाँ से वापस एरोमेटिक होना चाहिएगा। यहाँ पर कौन है, एच है, तो ये अपनी कुर्बानी देगा यहाँ पर, ठीक है, ये बॉन्ड यहाँ शिफ्ट होगा, ये बॉन्ड यहाँ शिफ्ट होगा, तो क्या बनेगा आगे, क्या बनेगा, ये आगे बन जाएगा, वापस से क्या हो जाएगा, ये एरोमेटिक। ऊपर जैसे ही बॉन्ड शिफ्ट होगा ऊपर कैसा चार्ज आएगा, माइनस, यहाँ से कौन निकलेगा, एच प्लस, तो ये क्या बना लेगा, ओ एच, और यहाँ पर पैरा पोजीशन पर कौन आ जाएगा, एल फॉर्माइल ग्रुप। तो इस रिएक्शन को फॉर्मुलीकरण भी बोलते हैं। क्या बन गया यहाँ पर, ये बन गया पैरा हाइड्रोक्सी बेंजल डिहाइड।
किसकी फॉर्मेशन हुई? पैरा हाइड्रोक्सी बेंजल डिहाइड। इसी तरह से आप ऑर्थो पोजीशन पर भी सी एच ओ ग्रुप लगा सकते हैं, ठीक है। पैरा तक ना जाकर कहाँ पर जाएंगे, सिर्फ ऑर्थो का रिएक्ट करेंगे, तो ऑर्थो पोजीशन पर बनाएंगे तो क्या बनेगा? सैलिसिलिल्डिहाइड। क्या बनेगा? सैलिसिलिल्डिहाइड। तो ये है इसकी मैकेनिज्म, नोट कीजिए जल्दी से, फिर आगे चलते हैं। अच्छा, बहुत से लोग सोच रहे होंगे ये एच प्लस निकला, ये कहाँ गया? एच प्लस जो निकलता है ये वाला, ये जो एच प्लस है, यहाँ साइड में देख लेते हैं, यहाँ साइड में लिख देती हूँ, ये वाला जो एच प्लस निकला था ये क्या है हमारे पास, क्या था? A L C L four minus था, तो ये एच प्लस यहाँ से सी एल ले लेगा और क्या बना लेगा? एच सी एल, साथ में A L C L three, यानी कि जो हमारा A L C L three था वो वापस से मिल जाएगा और क्या बना लेता है? एच सी एल बना लेता है, ठीक है। ये साइड में रिएक्शंस मैंने बता दी है, एच प्लस का क्या होता है, बहुत से बच्चे बोलेंगे इस एच प्लस का क्या हुआ, ठीक है, इसलिए तो नोट कीजिए। फिर हम देखते हैं आगे नेक्स्ट रिएक्शन, जल्दी से नोट कीजिए, ठीक है। अगली रिएक्शन देखते हैं। जो अगली रिएक्शन है वो है कार्बोक्सिलीकरण। कार्बोक्सिलीकरण, कार्बोक्सिलेशन क्या है? कार्बोक्सिलेशन। यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर भी एक नेम रिएक्शन होती है, आप लोगों ने पढ़ी होगी ट्वेल्थ में। जैसे हमने अभी फॉर्मुलीकरण पढ़ा, उसमें भी हमने एक नेम रिएक्शन पढ़ी, ऐसी कार्बोक्सिलीकरण में भी एक नेम रिएक्शन आती है जिसे बोलते हैं हम कोल्बे, ये आपने पढ़ी भी होगी कोल्बे, या इसको एक और नाम से भी जानते हैं कोल्बे शिमट अभिक्रिया, इसको बोलते हैं कोल्बे या कोल्बे शिमट अभिक्रिया बोलते हैं, ठीक है। पढ़ी होगी, ये बहुत ही फेमस रिएक्शन है, आ, काफ़ी ट्वेल्थ में आपने पढ़ी होगी Phenols के अंदर, ठीक है। इसका काफ़ी औद्योगिक स्तर पर यूज़ होता है, इसका उत्पा-, किसके लिए, उत्पादन के लिए, किसका, यहाँ से बनता है सैलिसिलिक एसिड। क्या बनता है, ठीक है। तो यहाँ पर होता क्या है कि जब फिनॉल को, किसको, जब फिनॉल को किसके साथ, NaOH तथा CO2 के साथ उच्च दाब तथा 125 डिग्री सेंटीग्रेड ताप पर, ये तो टेम्परेचर है डिफरेंट डिफरेंट हो सकता है, इसका थोड़ा ज़्यादा भी हो सकता है, इससे थोड़ा कम भी हो सकता है। हालांकि हम इस रिएक्शन को दो टेम्परेचर पर देखेंगे, ठीक है, दो टेम्परेचर्स पर देखेंगे, लेकिन जब 125 डिग्री सेंटीग्रेड पर होगी तब क्या प्राप्त होगा, तब तो तब सैलिसिलिक, तब सैलिसिलिक अम्ल प्राप्त होता है। तब कौन प्राप्त होता है हमको, सैलिसिलिक अम्ल प्राप्त होता है। लेकिन जब ये रिएक्शन हाई टेम्परेचर पर होती है, जब ये रिएक्शन किस पर होती है, हाई टेम्परेचर पर होती है, तो हमको पैरा हाइड्रोक्सी बेंजोइक अम्ल मिलता है। तो हम लिख सकते हैं जब यह अभिक्रिया उच्च ताप पर होती है, यानी कि ये वाला जो टेम्परेचर है निम्न रहेगा और एक होगा हाई टेम्परेचर तो होती है, तो क्या बनता है, तो पैरा हाइड्रोक्सी बेंजोइक अम्ल प्राप्त होता है। देखते हैं कैसे बनेगी ये रिएक्शन, क्या होता है इसमें। ये है हमारे पास फिनॉल, ठीक है, दो रिएक्शन कराएंगे हम इसकी। जब हम इसे किसके साथ, CO2 के साथ, किसकी उपस्थिति में, NaOH की उपस्थिति में गर्म करेंगे। जब हम टेम्परेचर लेंगे 125 डिग्री सेंटीग्रेड, या फिर हम कह लें निम्न ताप लेंगे, और दाब कैसा रहेगा, उच्च दाब रहेगा, ठीक है। तो लो टेम्परेचर पर, जब टेम्परेचर लो रहता है तो बनता है हमारे पास, तो बनता है हमारे पास सैलिसिलिक अम्ल, ये बनता है COH, ये कहलाता है सैलिसिलिक एसिड। क्या कहलाता है, सैलिसिलिक अम्ल। लेकिन अगर ये रिएक्शन हाई टेम्परेचर पर होती है, मान लो कितने 200 डिग्री सेंटीग्रेड पर हो रही है, या कह लें उच्च ताप पर हो रही है, ठीक है, तो क्या बनता है हमारे पास, तो बनता है हमारे पास ये प्रोडक्ट। यहाँ पर OH है और COH group कहाँ आ जाएगा, डाउनवर्ड आ जाएगा। इसको बोलते हैं पैरा हाइड्रोक्सी बेंजोइक एसिड। क्या है ये, पैरा हाइड्रोक्सी बेंजोइक एसिड, ठीक है। नोट कीजिए जल्दी से, फिर हम इसका मैकेनिज्म देखते हैं कि ये कैसे होता है। ठीक है, मैकेनिज्म देखते हैं इसका।
ठीक है, कैसे होगी ये रिएक्शन? एक मैकेनिज्म मैं दिखा दे रही हूँ सैलिसिलिक एसिड का, बाकी पैरा पी भी वैसी ही रिएक्शन होती है। ठीक है, सेम तरीके से आप कर सकते हो। तो मैकेनिज्म लें तो मैकेनिज्म में हमारे पास क्या है, फिनॉल है। ठीक है, कैसे होगी ये रिएक्शन? ये है हमारे पास फिनॉल, हमारे पास क्या है, NaOH है। NaOH, Na plus होता है, OH माइनस होता है। OH माइनस क्या करेगा, ये H plus क्या होता है, एसिडिक होता है, ये हाइड्रोजन कैसा होता है, एसिडिक, तो यहाँ से H plus ले लेगा और क्या बनाएगा, ये बनाएगा कुछ ऐसे, यहाँ पर बन जाएगा O minus Na plus, minus क्या हो जाएगा यहाँ से H two O, O H minus और H plus मिलके क्या बना लेंगे, H2O। ठीक है, H2O निकल गया बाहर। ठीक है, फिर क्या होगा आगे, आगे है हमारे पास CO2। CO2 क्या होता है, C double bond O, C double bond O, है ना, ऐसे ही होता है ना। और हम जानते हैं CO2 कैसा होता है, इलेक्ट्रोफिलिक होता है, इलेक्ट्रॉन, अ, क्या कहते हैं, स्नेही होता है, इसके पास इलेक्ट्रॉनों की कमी है। क्यों है भाई इलेक्ट्रॉनों की कमी, दिख रहा है double bond O, double bond O दोनों साइड, तो ऑक्सीजन क्या करेगा, मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है, अपनी तरफ इलेक्ट्रॉन खींचेगा, तो कहाँ से खींचेगा, कार्बन। तो ये कार्बन कैसा रहेगा, डेल्टा पॉजिटिव, यानी बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रोफिलिक है। तो यहाँ पर ये ओ माइनस क्या करेगा, या पहले हम डेरिवेटिव बना लेते हैं, CO2 के साथ रिएक्शन कराऊंगी मैं, पहले हम ये बना लेते हैं, ये नेगेटिव चार्ज इधर जाएगा, ये नेगेटिव, ये नेगेटिव चार्ज इधर जाएगा, ये बॉन्ड कहाँ शिफ्ट हो जाएगा, इस कार्बन पर। ठीक है, तो क्या बनेगा, पहले तो ये बनेगा हमारे पास डबल बॉन्ड ओ, ये बॉन्ड इधर ही रहेगा, ये इधर रहेगा, ये नेगेटिव चार्ज। अब इसकी रिएक्शन करा देते हैं हम किससे, CO2 से। ठीक है, अब हमने क्या जनरेट कर लिया, न्यूक्लियोफाइल जनरेट कर लिया, हमारे पास न्यूक्लियोफाइल आ गया। तो अब क्या होगा, ये नेगेटिव चार्ज अटैक करेगा किस पर, कार्बन पर, और ये बॉन्ड कहाँ शिफ्ट हो जाएगा, ऑक्सीजन पर। तो क्या प्राप्त होगा हमको, ये प्राप्त होगा डबल बॉन्ड ओ, ठीक है, और यहाँ क्या आ जाएगा, C double bond O, O minus, कौन स्टेबलाइज करेगा इसको, एन ए प्लस। ठीक है, फिर आगे क्या होगा, मैं नीचे लिख देती हूँ रिएक्शन आगे की। ठीक है, फिर आगे क्या होगा यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर C O minus N A plus है, अब मैं इसका क्या कराऊंगी, मैं इसको यहाँ लिख देती हूँ दोबारा से नीचे, यहाँ पर है सी ओ ओ माइनस और यहाँ पर क्या है एन ए प्लस। अब ये रिंग क्या है, एरोमेटिक नहीं रही, ये रिंग क्या है, एरोमेटिक नहीं रही। पहले तो ये क्या होगी, एरोमेटिक होगी ना, एरोमेटिक होगी तो क्या होगा यहाँ से, क्या होगा यहाँ से, ये H plus यहाँ, यहाँ जाएगा, ये बॉन्ड यहाँ शिफ्ट होगा। ठीक है, तो क्या बनाएगा ये, यहाँ से H plus निकलेगा, वहाँ से O minus बनेगा, तो सबसे पहले तो ये बना लेगा OH। ठीक है, ये रिंग क्या हो गई, एरोमेटिक हो गई। यहाँ पर क्या है, C double bond O, O minus है, क्या है, C double bond O, O minus N A plus. और जब मैं इसके वर्कअप कराऊंगी H plus के साथ, वर्कअप कराऊंगी H plus के साथ, H plus H two O workup कराऊंगी तो क्या प्राप्त होगा मुझे? मुझे प्राप्त हो जाएगा यहाँ पर ओ एच तो था ही, यहाँ पर लग जाएगा C double bond O O H, ठीक है, और क्या प्राप्त हो गया मुझे? सैलिसिलिक एसिड प्राप्त हो गया। क्या हो गया? Salicylic acid. इसी तरह से आप क्या कर सकते हो, ये नेगेटिव चार्ज को कहाँ ला सकते हो? पैरा पोजीशन पर, यानी ये वाला बॉन्ड यहाँ शिफ्ट होगा, ये वाला बॉन्ड कहाँ शिफ्ट होगा? यहाँ पर। तो नेगेटिव चार्ज कहाँ आएगा? पैरा पोजीशन पर। तो इसका पैरा डेरिवेटिव बना सकते हो। तो मैकेनिज्म क्या रहेगा? सेम ही रहेगा, ठीक है, बाकी सारी चीज़ें सेम रहेंगी, बस चार्ज, नेगेटिव चार्ज कहाँ जाएगा? पैरा पे आ जाएगा। नेगेटिव चार्ज कहाँ जाएगा? पैरा पे। तो इस तरह से आप हाई टेम्परेचर पर करोगे। ये रिएक्शन किस पर हो रही थी? लो टेम्परेचर पर। यहाँ लिख देती हूँ एट लो टेम्परेचर, ठीक है, याद रहे आपको। ये रिएक्शन हम कितने टेम्परेचर पर करा रहे हैं? लो टेम्परेचर पर करा रहे हैं। तो हमको क्या प्राप्त हुआ? सैलिसिलिक अम्ल। जब हम हाई टेम्परेचर पर कराएंगे, जब मैं यहाँ पर क्या कर दूं, हाई टेम्परेचर कर दूं, तो ये चार्ज कहाँ पर आएगा? नेगेटिव पैरा पोजीशन पर। और फिर जो रिएक्शन होगी, ये ग्रुप जुड़ेगा वो कहाँ जुड़ेगा? पैरा पोजीशन पर। तो जिस तरह से मैंने लो टेम्परेचर पर कराई है, बिल्कुल सेम इसी तरह से आप हाई टेम्परेचर पर करा सकते हैं और वो आप खुद कर सकते हैं, बिल्कुल सेम टू सेम होगा, बस चार्ज को कहाँ लाना है? पैरा पर लेके आना है, हाई टेम्परेचर होगा तब, ठीक है। तो लो टेम्परेचर पर आप देख सकते हो यहाँ पर ऑक्सीजन और इसके बीच में क्या हो जाती है? हाइड्रोजन बॉन्डिंग। लेकिन ऐसा पॉसिबल तो नहीं है क्योंकि सी ओ एच ग्रुप कभी हाइड्रोजन बॉन्डिंग करता नहीं है। नोट कीजिए जल्दी से, पैरा वाला आप खुद बनाइए, जब हाई टेम्परेचर पर होगी, नेगेटिव चार्ज आपको पैरा पर लेके आना है। अगली रिएक्शन देखते हैं हम। अगली रिएक्शन है मर्क्यूरीकरण। क्या है? मर्क्यूरीकरण, मर्क्यूरेशन। क्या होता है इस रिएक्शन में, देख लेते हैं। यहाँ पर मर्क्यूरिक साल्ट बनता है, किसका? फिनॉल का मर्क्यूरिक साल्ट। तो जब फिनॉल को,
तो गर्मी सी लगा वाला तो रजाई में।
जब फिनॉल को, तो जब फिनॉल को जलीय किसके साथ, मर्क्यूरिक एसीटेट के साथ या मर्क्यूरिक एसीटेट के साथ, ठीक है, मर्क्यूरिक एसीटेट के साथ पश्चवाहित किया जाता है, पश्चवाहित किया जाता है।
तो कोई है।
जब इसको पश्चवाहित करते हैं, रिफ्लक्स करते हैं, तो क्या होता है? तो, तो ऑर्थो क्या बनेगा हमारे पास? ऑर्थो प्रोडक्ट बनेगा, वो भी कैसा? ऑर्थो एसिटॉक्सी मर्क्यूरिक फिनॉल प्राप्त होता है। ठीक है, कौन प्राप्त होता है? Ortho acetoxy mercuric phenol, mercury phenol, mercuric नहीं, मर्क्यूरी, मर्क्यूरी फिनॉल प्राप्त होता है। ठीक है, कैसे होगी ये रिएक्शन देख लेते हैं। ये है हमारे पास फिनॉल, ये है हमारे पास फिनॉल। मर्क्यूरिक एसिटेट क्या होता है भाई? ये होता है एच जी, इससे जुड़ा होगा सी डबल बॉन्ड ओ, ठीक है, क्या जुड़ा होगा इससे? Sorry, O C double bond O C S three, एक यहाँ जुड़ा होगा, ऐसे लिख दूँ O C double bond O C S three. ठीक है, तो यहाँ से होता क्या है, होता क्या है कि ये वाला बॉन्ड यहाँ से टूटेगा, जैसे ही टूटेगा इस पर कैसा चार्ज आएगा? पॉजिटिव। अभी ये कैसा है? टू पॉजिटिव है। ठीक है, तो कैसा चार्ज आएगा? पॉजिटिव चार्ज आएगा। और यहाँ पर क्या होता है कि ये जो पॉजिटिव चार्ज है ये यहाँ पर कहाँ पर आकर जुड़ जाता है? इसकी ऑर्थो पोजीशन पर आकर जुड़ जाता है। यानी कि मैं लिखूँ ऐसे, ठीक है, ये रिंग ऑक्सीजन के लोन पेयर हैं, ये यहाँ जाएंगे और ये नेगेटिव चार्ज कहाँ आएगा? इस कार्बन पर, और ये यहाँ का अटैक कर देगा और ये वाला जो ग्रुप है ये क्या हो जाएगा? यहाँ से बाहर निकल जाएगा। क्या हो जाएगा? यहाँ से बाहर निकल जाएगा। तो क्या प्राप्त होगा हमको? कुछ ऐसा प्राप्त होगा, double bond O H positive, ये ऐसे ही रहेंगे, यहाँ पर आ जाएगा H G O C double bond O C S three. क्या आ गया? H G O C double bond O C S three. अब ये रिंग एरोमेटिक नहीं रही, तो क्या होगा? यहाँ से एच प्लस अपनी आहुति देकर यहाँ से बाहर निकल जाएगा एच प्लस, और ये क्या बन जाएगा? ये बन जाएगा H G O C double bond O C S three, और यहाँ पर आ जाएगा फिनॉल। क्या बन गया ये? ये बन गया para sorry ortho acetoxy mercury phenol. क्या प्राप्त हो गया हमको? ऑर्थो एसिटॉक्सी मर्क्यूरी फिनॉल प्राप्त हो जाता है। ठीक है, साथ में यहाँ पर क्या बाहर निकला? क्या बाहर निकला यहाँ से? H plus बाहर निकला। यहाँ से कौन बाहर निकला था? यहाँ से बाहर निकला था C H three C O O minus. तो ये H plus और ये C H three C O O minus आपस में रिएक्ट कर लेंगे और क्या बना लेंगे? C H three C double bond O O H बना लेंगे। ठीक है, ये C H three C O O minus और यहाँ से जो H plus निकला वो क्या बना लेंगे? C H three C O O H बना लेंगे। इस तरह से ये प्रोडक्ट का फॉर्मेशन होता है। ठीक है, इसकी कुछ दो चार रिएक्शंस और बच गए, वो अगले लेक्चर में हम लोग कंप्लीट कर लेंगे। उसके बाद ये यूनिट फिनिश।